Political science and public administration की स्मार्ट स्टडी के लिए सब्सक्राइब करिए मेरा channel political science by doctor Shipra Verma and hit the bell icon for latest update of my videos. Hello dear friends, मैं डॉक्टर शिप्रा वर्मा स्वागत करती हूँ आपका अपने channel political science by doctor Shipra Verma में। डियर फ्रेंड्स, आज से एक नई सीरीज़ की शुरुआत कर रही हूँ मैं, जिसके अंतर्गत हम खंड शिक्षा अधिकारी, जो कि यूपीपीएससी की खंड शिक्षा अधिकारी है, उसके उस एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे। और साथ ही साथ हम जो Uppsc_RO का री एग्ज़ाम होने वाला है, जो 2016 की परीक्षा को निरस्त कर दिया गया और उसका री एग्ज़ाम टेंटेटिव डेट जिसकी है तीन मई, उस एग्ज़ाम की भी तैयारी करेंगे। साथ ही साथ मेरी ये सीरीज अन्य अन्य एग्ज़ाम के लिए, चाहे वो नेट का एग्ज़ाम हो, चाहे वो यूपीपीसीएस प्री का एग्ज़ाम हो, के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो ये एक तरह से समझ लीजिए कि ये जो सीरीज़ है वो लगभग सभी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण सीरीज है सीरीज है। तो आज इस सीरीज के अंतर्गत हम सबसे पहले भारतीय राजव्यवस्था यानी इंडियन पॉलिटी के अत्यंत महत्वपूर्ण क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे, जो कि विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं और ये वन लाइनर फॉर्म में होंगे ताकि हम कम समय में अधिक से अधिक क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकें। तो जैसा कि आप सभी वीडियो के थंबनेल को देखकर जान गए होंगे, आज जिन प्रश्नों की हम चर्चा करेंगे वो भारतीय राजव्यवस्था के अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, जिनका टॉपिक है भारत का संवैधानिक इतिहास। तो भारत के संवैधानिक इतिहास से विभिन्न एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं या जिन क्वेश्चन के पूछे जाने की संभावना है, उनकी आज हम प्रैक्टिस करेंगे। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हैं, शुरू करते हैं आज की सीरीज़ इंडियन पॉलिटी की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़, इसके अंतर्गत हम चर्चा करेंगे भारत के संवैधानिक इतिहास से संबंधित अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्नों की। तो इस क्वेश्चन के इस सीरीज़ के अंतर्गत पहला जो क्वेश्चन है वो यह है कि बी आर अंबेडकर और महात्मा गांधी के मध्य सन 1932 में हस्ताक्षरित पूना समझौता में प्रावधान था। किसका प्रावधान था? हरिजनों के लिए आरक्षण सहित संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र का। अब देखिए, एक सही मिलान का, अक्सर कूट मिलान का प्रश्न आता है, तो ये उससे संबंधित क्वेश्चन है, तो मैं इसका सही से मिलान करके आपको बता रही हूँ। तो इसके अंतर्गत जो सूरज सूरत विभाजन हुआ था वो 1907 में हुआ था, सांप्रदायिक निर्णय हुआ था 1932 में, सर्वदलीय सम्मेलन हुआ था 1928 में और पूर्ण स्वराज का संकल्प लिया गया था उन्नीस सौ उनतीस में यानी 1929 में। तीसरा क्वेश्चन है, किस अधिनियम के द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई? तो किस अधिनियम द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई? भारत परिषद अधिनियम 1861 के द्वारा। एक और क्वेश्चन है चौथा, सही सुमेलन है।
तो इसका सही सही सुमेल करके मैं बता रही हूँ। अगस्त घोषणा किससे संबंधित है? लॉर्ड मॉन्टेग्यू से। अगस्त प्रस्ताव किससे संबंधित है? लॉर्ड लिनलिथगो से। अगस्त संकल्प संबंधित है महात्मा गांधी से और प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस संबंधित है मोहम्मद अली जिन्ना से। पांचवा क्वेश्चन है, रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया, कब पारित किया गया था? सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में। महारानी विक्टोरिया को भारत की साम्राज्ञी नियुक्त किया गया था किस सन में? सन अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में। साम्राज्ञी विक्टोरिया ने अठारह सौ अट्ठावन की घोषणा में भारतीयों को बहुत सी चीज़ें देने का आश्वासन दिया था। उन आश्वासनों में से ब्रिटिश शासन ने कौन किस आश्वासन को पूरा किया? वो था देशी रजवाड़ों की यथास्थिति बनाई रखी जाएगी, इस आश्वासन को पूरा किया गया था। भारत के गवर्नर जनरल को, आठवां क्वेश्चन है, भारत के गवर्नर जनरल को किस एक्ट के द्वारा अपनी समिति के निर्णय को अस्वीकार करने का अधिकार मिला? तो वो एक्ट था सत्रह सौ छियासी का अमेंडमेंट एक्ट। नौवां क्वेश्चन है, मार्ले मिंटो सुधार का उद्देश्य क्या था? तो ये उद्देश्य था पृथक निर्वाचन प्रणाली की व्यवस्था करना। इसी इसी से संबंधित एक और क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है कि मार्ले मिंटो सुधार किस वर्ष में पारित किया गया? तो वो, वो वर्ष था उन्नीस सौ नौ। फिर इसी से संबंधित एक और क्वेश्चन दूसरे फॉर्म में पूछा जाता है कि मुसलमानों के लिए अतिरिक्त निर्वाचक मंडल प्रारंभ में किसके द्वारा बनाया गया था? तो उसका उत्तर होगा मार्ले मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ के द्वारा। उन्नीस सौ नौ के इंडियन काउंसिल एक्ट में किस बात की व्यवस्था की गई थी? तो किसकी व्यवस्था की गई थी उन्नीस सौ नौ के इंडियन काउंसिल एक्ट में? सामुदायिक प्रतिनिधित्व की। ये देखिए, ये चारों क्वेश्चन एक ही टॉपिक से रिलेटेड है, ये अलग-अलग तरीके से इस तरह से पूछे जा सकते हैं, तो आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा। इसलिए मैंने इस, इससे संबंधित ये चारों क्वेश्चन जो अलग-अलग तरीके से पूछे गए हैं वो मैंने इसकी चर्चा कर दी है। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में प्रावधानों का सार था, किसका था? प्रांतों में दोहरा शासन, ये व्यवस्था की गई थी मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के द्वारा। उन्नीस सौ छियालीस का कैबिनेट मिशन तीन मंत्रियों से गठित किया गया था। ये मंत्री कौन-कौन से थे? ये मंत्री थे Lord Pethick Lawrence, A B Alexander और सर स्टैफर्ड क्रिप्स। ये पूछ, ये चार ऑप्शन दे, दे सकते हैं, तो इनमें चार ऑप्शन में इन तीनों लोग का नाम रहेगा, एक अलग से लॉर्ड एटली का दे देगा या किसी का भी नाम लॉर्ड डफरिन का दे देगा, ऐसे दे देगा। तो आप लोग को पूछेगा कि इन चार, इन चार ऑप्शन में से कौन से तीन ऐसे मंत्री थे जो कि कैबिनेट मिशन से संबंधित थे, तो वो मंत्री थे Lord Pethick Lawrence, A B Alexander और सर स्टेफर्ड क्रिप्स। पंद्रहवां क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन योजना के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो चार ऑप्शन है, पहला प्रांतीय समूहीकरण, दूसरा भारतीय सदस्यों वाली वाला अंतरिम मंत्रिमंडल, तीसरा पाकिस्तान की स्वीकृति और चौथा संविधान निर्माण का अधिकार। तो इसका सही आंसर है एक, दो और चार, यानी प्रांतीय समूहीकरण, भारतीय सदस्यों वाला अंतरिम मंत्रिमंडल और चौथा संविधान निर्माण का अधिकार, ये कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत इसका प्रावधान किया गया था।
सोलहवां क्वेश्चन है, भारत का संविधान लागू होने तक स्वतंत्रता के पश्चात इसका शासन किसके अंतर्गत चलाया गया? तो भारत का संविधान लागू होने तक स्वतंत्रता के पश्चात भारत का शासन 1935 के भारत सरकार अधिनियम के द्वारा चलाया गया, के अनुसार चलाया गया। सत्रहवां क्वेश्चन है, भारतीयों को वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना किस नाम से जानी जाती है? तो उन्नीस सौ सैंतालीस में सार्वभौम सत्ता भारतीयों को सौंपने की योजना माउंटबेटन योजना के नाम से जानी जाती है। अठारहवां क्वेश्चन है, सही सुमेलन से संबंधित है, तो मैं सही सही सुमेल करके आपको बता रही हूँ। तो मॉर्ले मिंटो सुधार जो पहला है, मॉर्ले मिंटो सुधार, ये संबंधित था सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व से। दूसरा है भारत सरकार अधिनियम 1935 से, ये संबंधित था स्वशासन थे, स्वशासन से। तीसरा है कैबिनेट मिशन, तो ये संबंधित था संविधान सभा के गठन से। और चौथा है साइमन कमीशन, तो ये संबंधित था भारत के विभाजन से। उन्नीसवां क्वेश्चन भी सही सुमेलन से संबंधित है, तो इसका भी सही सुमेलन करके मैं आपको बता रही हूँ। भारत सरकार अधिनियम 1919 ये संबंधित था प्रांतों में द्वैत शासन से। भारत सरकार अधिनियम 1935 से संबंधित था प्रांतीय स्वायत्तता से। तीसरा है मॉर्ले मिंटो सुधार 1909, ये संबंधित था सांप्रदायिक निर्वाचन से। चौथा है भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ, ये संबंधित था सती प्रथा के अंत से। और अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन ये संबंधित था ब्रिटिश शासन शक्ति में आया, यानी अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के द्वारा ब्रिटिश शासन शक्ति में आया। इस सीरीज का बीसवां क्वेश्चन है कि अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया था। तो अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत किया गया था। इक्कीसवां क्वेश्चन है, किस अधिनियम ने केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली को स्थापित किया था? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 ने केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली को स्थापित किया था। बाईसवां क्वेश्चन है, संघीय प्रणाली का पहला प्रयास भारत सरकार अधिनियम द्वारा कब किया गया था? तो संघीय प्रणाली का पहला प्रयास भारत सरकार अधिनियम द्वारा 1935 में किया गया था। तेईसवां क्वेश्चन है, किस अधिनियम की प्रमुख विशेषता थी प्रांतीय स्वायत्तता? तो किस अधिनियम की प्रमुख विशेषता थी प्रांतीय स्वायत्तता? 1935 के अधिनियम की विशेषता थी प्रांतीय स्वायत्तता। चौबीसवां क्वेश्चन है, भारत में सचिव का पद किसके द्वारा निर्मित किया गया था? तो भारत में सचिव का पद किसके द्वारा निर्मित किया गया था? भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के द्वारा भारत में सचिव का पद निर्मित किया गया था। तो डियर फ्रेंड्स, ये थे इंडियन पॉलिटी के भारतीय भारत के संवैधानिक इतिहास से संबंधित अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि विभिन्न परीक्षाओं में अब तक पूछे जा चुके हैं। तो इस लिहाज से भारत के संवैधानिक इतिहास से संबंधित टॉपिक में ये क्वेश्चन अत्यंत महत्वपूर्ण है, जिसके अंतर्गत मैंने अत्यंत महत्वपूर्ण 24 क्वेश्चन की उनके आंसर के सहित चर्चा की है, जो कि वन लाइनर फॉर्म में है। मैंने इसलिए ऐसा इसलिए किया है ताकि कम समय में आपके अधिक से अधिक क्वेश्चन रिवाइज हो सक हो सके।
आप लोग इनको रिवाइज तब तक करिएगा जब तक कि आपके ये मुँह जबानी रट ना जाए, क्योंकि ये अत्यंत महत्वपूर्ण है। ये जो खंड शिक्षा अधिकारी की परीक्षा होने वाली है, चाहे वो आरओ का री एग्ज़ाम जो 2016 का था वो होने वाला हो, चाहे वो यूपीपीएससी प्री हो, प्री का एग्ज़ाम हो, चाहे वो अन्य महत्वपूर्ण एग्ज़ाम हो, चाहे वो नेट का एग्ज़ाम हो, चाहे वो पीजीटी का या टीजीटी का, भारतीय राजव्यवस्था में भारत के संवैधानिक इतिहास से संबंधित टॉपिक में के लिए ये सारे क्वेश्चन अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। तो ये क्वेश्चन जब तक आपको टिप ऑफ द टंग ना हो जाए, यानी मुँह जबानी रट ना जाए, तब तक आप इन्हें देखते रहिएगा। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं इसके पीडीएफ नोट्स को, इन क्वेश्चन के पीडीएफ नोट्स को आप, आपको शेयर करूं, तो जल्दी से जल्दी इस पे 100 व्यूज़ ले आइए। जैसे ही 100 व्यूज़ कंप्लीट हो जाएंगे, मैं इसके पीडीएफ को अपने telegram channel पे आपको शेयर कर दूंगी। telegram channel का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड कर दूंगी, तो आप लोग मेरे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा। मेरे सभी वीडियो लेक्चर्स के फ्री पीडीएफ नोट्स के लिए मेरे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। अगले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ आपके सामने फिर से प्रस्तुत होंगी। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।